आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आपको आपका प्रश्न है हार्मोन पर टिप्पणी लिखिए। तो चलिए इस प्रश्न को हल करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हार्मोन के विषय में दोस्तों समझते हैं सबसे पहले। अब दोस्तों हार्मोन क्या होते हैं? हार्मोन एक प्रकार से आप इन्हें रासायनिक संदेश वाहक कह सकते हैं। हार्मोन को क्या कह सकते हैं आप? रासायनिक संदेश वाहक। हमारे शरीर में रासायनिक संदेश वाहक इनको माना जा सकता है। अब होता क्या है, हमारे हमारे शरीर में हार्मोन कैसे रिसाव होता है? हार्मोन्स का जो हमारे शरीर में कोशिकाएं होती हैं वो क्या करते हैं, जो हमारा बाहर का वातावरण होता है उसके अनुरूप क्या करते हैं, रासायनिक पदार्थों का रासायनिक रिसाव करती हैं कोशिकाएं, और ये जो रसायन होता है इसी को हार्मोन कह देते हैं। जैसा कि हमने प्रश्न में लिखा है कि हार्मोन ऐसे रासायनिक रिसाव हैं जो विशेष कोशिकाओं द्वारा रिसावित होते हैं। मतलब कुछ विशेष कोशिकाओं से हार्मोन निकलेंगे और ये क्या करेंगे, दूर मतलब पास की या फिर वो जो जिस कोशिका से रिसाव हुआ है इनका, या उससे कुछ दूरी पर उपस्थित जो विशिष्ट कोशिका है जहाँ पे इनको पहुँचना है उस विशिष्ट कोशिका के, के कार्य को प्रभावित करते हैं। मतलब उसमें या तो कमी, उसके कार्य को बढ़ा देंगे या उसके कार्य में कमी उत्पन्न कर देंगे। इस प्रकार से किसी दूसरी कोशिका जो कि विशिष्ट कोशिका है उसके कार्य को प्रभावित करते हैं। ये होते हैं दोस्तों हार्मोन। अब आपने सुना होगा कि कोई व्यक्ति खुश होता है तो अचानक से कोई ऐसा काम हो जाए उसके सामने खुशी वाला, तो अचानक से वो बहुत ज़्यादा खुश होने लगता है। तो उस समय भी हमारे कोशिका जो होती है एक विशिष्ट कोशिका, उससे रासायनिक रिसाव होता है एक विशेष प्रकार के हार्मोन्स का, ठीक है। और वो क्या करते हैं, अचानक कोई दूसरी विशिष्ट कोशिका है उसके कार्य को प्रभावित करते हैं, जिससे क्या होता है, मनुष्य के अंदर खुशी का भाव उत्पन्न हो जाता है, ठीक है। ये दोस्तों यहाँ पे हार्मोन्स का मुख्य कार्य आपको एक प्रकार से मैंने समझा दिया, ठीक है। अब प्रभावित होने वाली जो कोशिका है, मतलब ऐसी कोशिका जिसके कार्य को हार्मोन प्रभावित करता है, उसे क्या कहते हैं, उस कोशिका को कहते हैं लक्ष्य कोशिका, ठीक है। अब दोस्तों ये तो आपको समझ में आ गया कि हार्मोन क्या कार्य करता है, परंतु हार्मोन एक कोशिका से दूसरी कोशिका तक पहुंचता कैसे है, ठीक है, क्योंकि हमारे शरीर में बस या ट्रक तो चल नहीं रहा है या ट्रेन नहीं चल रही है। तो ऐसा क्या होता है कि हार्मोन जो है ये रक्त या मतलब जो हमारे शरीर में खून है उसकी मदद से या फिर जो ऊतक हैं उनके द्वारा अपने लक्ष्य कोशिका तक ये पहुंचते हैं, ठीक है। ये मुख्य यहाँ पे हार्मोन्स के ऊपर मैंने टिप्पणी लिखी है। कुछ हार्मोन्स के मैं नाम लिख दे रहा हूँ उदाहरण के लिए। कुछ मुख्य हार्मोन यहाँ पे मैंने लिख दिए हैं, जैसे थायरॉक्सिन है, सीरोटोनिन है, मिलेटोनिन है, ये हार्मोन्स के उदाहरण हैं। तो आशा करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।